अगर यह फीमेल मेनोपॉजल स्टेज में है यानि की पोस्ट मेनोपॉजल तो उनमें वाइट डिस्चार्ज या एनी टाइप ओफ फ्रिक्शन से अगर ब्लीडिंग होता है या फिर फाउल स्मेलिंग डिस्चार्ज दिखाई देता है या देखा जाता है तो उसमें हम सर्वाइकल कैंसर के चांसिस बढ़ जाते हैं दूसरा जिन में menses चालू है या pre-menopausal female होते हैं, उनमें whitish discharge या persistent long vaginal discharge या foul smelling discharge अगर देखा जाता है तो इनमें cervical cancer के chances बढ़ जाते हैं दूसरा post-coital bleeding यानि की friction से अगर bleeding हो रहा है mainly after sex ये cervical cancer के लक्षणे हैं कर दो दो रहा हैं